सच और सो के सभी प्रयोग इन इंग्लिश स्पीकिंग। आज की वीडियो में सच के सभी प्रयोग सीखेंगे और सो के सभी प्रयोग सीखेंगे। तो चलिए समझते हैं कि इन दोनों के बीच क्या डिफरेंस है, कैसे कैसे हम यूज कर सकते हैं गाइस। तो स्पीकिंग में इसका काफी यूज है। तो चलिए समझते हैं सबसे पहले सच का प्रयोग। सच मतलब क्या होता है? सच मतलब आपका होता है बहुत, और सच आपका इक्वल है वेरी के। वेरी मतलब आपका होता है बहुत। उसी प्रकार से आप सच का मतलब जानते हैं बहुत। चलिए समझते हैं इसका क्या फॉर्मूला होगा। फॉर्मूला में आपको हो जाएगा सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, और हेल्पिंग वर्ब के बाद आपका सच लगेगा, और सच के बाद ही आपका आर्टिकल, एडजेक्टिव और ऑब्जेक्ट आएगा। इस बात को ध्यान में रखना है। एग्जाम्पल देखिए, वे लोग बहुत अच्छे आदमी हैं, they are such nice man. इसी प्रकार से वो बहुत सुंदर लड़की है, she is such a beautiful girl. इसी प्रकार से वो बहुत अच्छा किताब है, that is such a good book, that is such a good book. जहां पर आप यूज करते हैं सच का, वहां पर आप यूज कर सकते हैं वेरी का, लेकिन इसका बनाने का तरीका अलग हो जाएगा। इसी प्रकार से वे लोग बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, they are such a good player. इस प्रकार से आप सेंटेंसेस को बना सकते हैं, और जहां पर आप सच का यूज करते हैं समझिए इसका मतलब बहुत होता है। अब अगले सेंस में कैसे आप इसका यूज करते हैं। आगे आपके पास सच एज, जिसका मतलब होता है आपका जैसे कि, सच के साथ आया हुआ है एज। समझते हैं इसका क्या एग्जाम्पल है, क्या इसके फॉर्मूला है। फॉर्मूला कहता है कि आपका एक सेंटेंस होगा, मीन सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट होगा, और इसके बाद आप लगा देंगे सच एज। सच एज बताता है आपका फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि कोई भी चीज आप बता रहे हैं और अगर आपको समझाना हो कोई जैसे कि ये वो इस प्रकार से, तो एग्जाम्पल आप समझ पाएंगे। जैसे कि उसके पास कई सारे दोस्त हैं, जैसे राहुल, अमन, सुमन, रवि आदि। इस पर हो जाएगा। तो बनेगा सेंटेंस कि he has many friends such as Rahul, Aman, Suman, Ravi etc. इसी प्रकार से राहुल के पास कई सारे चीजें हैं, जैसे कि एक कार, एक बड़ा घर, एक लैपटॉप इत्यादि आदि। तो सेंटेंस होगा Rahul has many things such as a car, a big house, a laptop etc. इस पर आप इसका यूज कर सकते हैं बहुत ही इस वे में। सो गाइस आगे है आपका एज सच। इससे पहले था आपका कि सच के बाद एज था, और अब है आपका सच के पहले एज है। इसका मतलब होता है आपका ऐसा होने के नाते या इसलिए। इस सेंस में आप इसका यूज करते हैं। समझते हैं इसका क्या फॉर्मूला है। फॉर्मूला कहता है आपका सबसे पहले एक सेंटेंस आएगा, फिर आप लगाएंगे एज सच, फिर आपका एक सेंटेंस आएगा। मतलब कि दो सेंटेंस के बीच में आपका एज सच लिखा जाएगा, ऐसा होने के नाते इसलिए के सेंस में। अब देखिए इसका एग्जाम्पल, वो मेरा भाई है, ऐसा होने के नाते वो अंदर आ सकता है। सेंटेंस होगा he is my brother, As such he can come in. इस पर से आपको हो जाएगा एज सच मतलब ऐसा होने के नाते। इस बार से राहुल ईमानदार आदमी है इसलिए मैं उसका मदद करूंगा। तो सेंटेंस होगा Rahul is an honest man such as या sorry as such I will help him. As such means आपका हो जाएगा ऐसा होने के नाते, और सच एज मीन्स जैसे कि, और सच मीन्स बहुत। इस पर से आपको समझना है। तुम अंग्रेजी सीखते हो, ऐसा होने के नाते तुम्हें एक अच्छी नौकरी मिलेगी। तो सेंटेंस होगा you learn English as such you will get a good job. Sentence आपके कंप्लीट हो चुके हैं गाइस। आगे हैं आपके in such a way. In such a way का मतलब होता है ऐसे या इस प्रकार से या इस तरह से। ये तीनों तरीके से हम लोग जब हिंदी बोलते हैं उस समय कहते हैं, तो समझते हैं कि कैसे इसका यूज किया जाता है। तो गाइस सबसे पहले आप लगाते हैं सेंटेंस में सब्जेक्ट, वर्ब, इसके बाद आपका आ जाता है इन सच अ वे, फिर आप लगाते हैं दैट, फिर आपका एक सेंटेंस होता है। तो समझते हैं एग्जाम्पल से। एग्जाम्पल है वो इस प्रकार से बाइक चला रहा था कि मैं डर गया। सेंटेंस कैसे बनेगा? ऐसे he was riding a bike in such a way that I got afraid या फिर I got scared. इस पर से आप इसका यूज करेंगे। वो इस तरह से बोल रही थी कि तुम वो बहुत तेज हैं। वो इस तरह से बोल रही थी कि वो बहुत तेज हैं। तो सेंटेंस होगा she was speaking in such a way that she was intelligent. Sentence आपके कंप्लीट हो चुके हैं। वो इस तरह से टीवी देखती है कि उसे टीवी देखना बहुत पसंद है। तो सेंटेंस बनेंगे she watches TV in such a way that she loves watching TV. Sentence आपके कंप्लीट हो चुके हैं गाइस। समझिए कि इन सच अ वे का मतलब आपका होता है इस तरह से, ऐसे, इस प्रकार से, ऐसा आप इसका यूज करते हैं। आगे आए आपके गाइस सच डॉट दैट, इसका मतलब आपका होता है ऐसा या फिर इतना। इस सेंस में आप इसका यूज करते हैं। आप समझते हैं इसका क्या होगा, आपका हो जाएगा सब्जेक्ट, फिर आपका हो जाएगा helping verb, such, adjective, object, that, फिर सेंटेंस। इस प्रकार से इसका यूज किया जाना है। आप समझते हैं इसका एग्जाम्पल में, यह इतना अच्छा था कि मैं बार-बार जाना चाहता हूँ। कि यह इतना अच्छा स्थान था कि मैं बार-बार जाना चाहता हूँ। तो इतना अच्छा, इतना लिखा हुआ है, तो इतना के लिए आप सच का यूज करेंगे। सेंटेंस होगा it was such a good place, यह इतना अच्छा स्थान था कि means that I wanted to go again and again, मैं बार बार जाना चाहता हूँ। इस पर से आपको हो जाएगा। आप आपका यहाँ पर लगा रहा है प्रेजेंट में दिख रहा है I want to go again and again, इस प्रकार से आप स्पीकिंग में यूज कर लेते हैं। तो समझते हैं गाइस, वो ऐसा लेखक है कि उसका सभी के द्वारा प्रशंसा किया जाता है। तो सेंटेंस होगा he is such a good writer that he is admired by all.
देखिए कितना इजी तरीके से बना सेंटेंस कि आप बहुत ही इजी तरीके से बना सकते हैं। तुम इतना कड़ी मेहनत करते हो कि तुम जल्दी अमीर बन जाओगे। तुम इतना कड़ी मेहनत करते हो कि तुम जल्दी अमीर बन जाओगे। सेंटेंस होगा you do such a hard work that you will become rich soon. Sentence इस पर से बनाया जाता है गाइस। आगे आपके सच, और सच का मतलब होता है आपका ऐसा या इस तरह का। इस सेंस में आप इसका यूज करते हैं। फॉर्मूला आपको पता है कि सच के बाद आप नाउन लगाएंगे या फिर आपका कोई प्रोनाउन भी आ सकता है। आप इसके बाद आपका वर्ब और ऑब्जेक्ट आएगा। एग्जाम्पल में जैसे कि आप अगर मैं तरीका बदलूं तो तरीका आपका हो जाएगा कि सब्जेक्ट वर्ब सच, इसके बाद आपका नाउन या प्रोनाउन आ जाएगा। अब यह आपका समझना है कि नाउन अधिकतर तो आपके नाउन ही आएंगे और वो नाउन सब आपके आएंगे, क्या आएंगे आप एग्जाम्पल समझ पाएंगे, प्लुरल आएंगे। जैसे कि ऐसे लोग बेईमान होते हैं, मतलब ऐसे लोग बेईमान होते हैं तो सेंटेंस बनाते हैं such people are dishonest, such people are dishonest. People आपका प्लुरल होता है। इसी बार से तुम ऐसी कहानियां बताने की कोशिश मत करना। सेंटेंस होगा don't try to tell such stories. It means आपके यहाँ पी का मतलब आपका होता है प्लुरल, समझ सकते हैं। नाउन जो आपका होगा वो क्या होगा, आपका प्लुरल में होगा। इस बात से ऐसा काम मैं पूरा कर चुका हूँ। सेंटेंस होगा I have completed such works. Sentence completed. So versus such. अब मैटर ये है कि कभी हम सो का यूज करते हैं, कभी सच का यूज करते हैं, दोनों का मतलब आपका बहुत होता है। तो क्या डिफरेंस है? तो डिफरेंस आपका ये है कि इस प्रकार से आप समझते हैं कि आपका सब्जेक्ट होगा हेल्पिंग वर्ब, इसके बाद आप लगाते हैं सो प्लस एडजेक्टिव या एडवर्ब, इतना तक ये सेंटेंस आपका फिनिश हो जाता है। और ये आपका होता है जब आप सच यूज करते हैं तो आपका होता है subject helping verb such adjective फिर नाउन। मतलब कि पहले वाले सेंटेंस में आपका नाउन नहीं आएगा और इसमें आपका नाउन हंड्रेड परसेंट आएगा। समझते हैं जैसे कि प्रिया बहुत सुंदर है, सेंटेंस बनाते हैं प्रिया इज सो ब्यूटीफुल। इसी प्रकार से तुम बहुत ईमानदार हो, यू आर सो ऑनेस्ट। मतलब कि सो का यूज अगर हम किए तो एडजेक्टिव तक ही सेंटेंस आपका फिनिश हो गया। अगर मैं सच का यूज करता हूँ सेंटेंस बनेगा राहुल बहुत अच्छा आदमी है, Rahul is such a good man. देखिए यहाँ पर आपका मैन आपका क्या है, एक नाउन है, और ये आपका क्या है, एडजेक्टिव है। मतलब कि एडजेक्टिव प्लस नाउन ये दोनों आ गया आपका जब आप सच का यूज किए। इसी बात से हम लोग बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, we are such a good player. यह मतलब कि आपका क्या है, प्लेयर आपका क्या है, नाउन हो गया, गुड आपका एडजेक्टिव हो गया। इस पर से आप यूज इसका कर सकते हैं। आगे आपके गाइस सो, और सो का मतलब आपका होता है इसलिए के सेंस में आप इसका यूज करते हैं।
जैसे कि आपका हो जाता है कि सेंटेंस लगाते हैं, एक सेंटेंस जिसमें आपका सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट होते हैं। इसके बाद आपके हो जाते हैं एक सो लगाते हैं आप एक कंजंक्शन की तरह, जिसका हिंदी मतलब आपका होता है इसलिए, फिर आप एक सेंटेंस लगाते हैं। अब देखिए एग्जाम्पल में जैसे कि बच्चे सो रहे हैं इसलिए मैं पढ़ रहा हूँ, इसीलिए, इसलिए के लिए आप लगाएंगे सो। एग्जाम्पल हो जाएगा कि चिल्ड्रन आर स्लीपिंग, बच्चे सो रहे हैं, सो इसीलिए I am reading, मैं पढ़ रहा हूँ, या फिर I am studying. इसी प्रकार से मेरे पापा बाजार गए इसलिए मैं घूमने जा रहा हूँ। सेंटेंस होगा my father went to market so I am doing, I am going to walk. My father went to market so I am going to walk. मैं टहलने जा रहा हूँ, घूमने जा रहा हूँ, इस बार से बोलते हैं। तुमने एक शर्ट खरीदा इसलिए मैं भी खरीदूंगा, इसीलिए के लिए आप लगाएंगे सो। सेंटेंस होगा कि you bought a shirt so I will buy, या फिर I will also buy, या फिर I will buy as well. Sentence आपके कंप्लीट इस प्रकार से किए जाते हैं, सेंटेंस आपके बनाए जाते हैं, बहुत ही इजी है गाइस। सो मतलब आपका होता है ऐसा, ऐसा के लिए आप यूज करते हैं, जैसे कि आपका हो जाता है सब्जेक्ट होगा, आपके वर्ब होंगे, इसके बाद आपके सो आएंगे, जिसमें कि आप इस प्रकार से एग्जांपल लगाएंगे कि मैं ऐसा सोचता हूँ, I think so, I think so, मैं ऐसा सोचता हूँ, तुम ऐसा सोचते हो, you think so, वे लोग ऐसा सोचते हैं, they think so, इस प्रकार से आपको हो जाएगा। राहुल ऐसा करता है, राहुल डज सो। इसी प्रकार से हम लोग ऐसे बैठे हैं, वी आर सिटिंग सो, इस प्रकार से आप इसका यूज कर सकते हैं। आगे आपके सो मतलब आपका होता है बहुत, जैसे कि आप बनाते हैं इसका sentence subject verb so adjective या एडवर्ब लगाते हैं। आपका हो जाएगा अमन बहुत ईमानदार है, अमन इज सो ऑनेस्ट। तुम बहुत सुंदर हो, यू आर सो ब्यूटीफुल। किसी गर्ल की बातें कर रहे हैं, किसी फीमेल की बातें कर रहे हैं। रवि आलसी है या रवि बहुत आलसी है, Ravi is so lazy, Ravi is so lazy, Ravi बहुत आलसी है। प्रिया बहुत मोटी है, Priya is so fat. Fat, lazy, beautiful, honest, ये सभी क्या है, ये सभी आपके adjective. So dot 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 as, जिसका मतलब कि जितना, डॉट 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 उतना नहीं। अब इसका ये कैसे यूज किया जाएगा, कैसे के फॉर्मूला आएंगे। फॉर्मूला आपका हो जाएगा subject, helping verb, so, adjective, as plus noun या प्रोनाउन। एग्जाम्पल इस प्रकार से हो जाएगा कि राहुल जितना तेज है उतना रवि नहीं है। सेंटेंस होगा Ravi is not so intelligent as Rahul. इसी प्रकार से अमन सुमन जितना तेज नहीं दौड़ता है। सेंटेंस होगा Aman doesn't run so fast as Suman. इसी प्रकार से तुम मोहन जितना लंबा नहीं हो। सेंटेंस होगा you are not so tall as Mohan. Sentence आपके इसी प्रकार से बनाए जाते हैं। It's so simple to use guys.
So dot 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 that, जिसका मतलब आपका होता है इतना कि। इस सेंस में आप इसका यूज करते हैं। समझते हैं इसका क्या फॉर्मूला होगा। सब्जेक्ट वर्ब सो एडजेक्टिव या adverb plus that plus sentence होगा। जैसे कि राहुल इतना तेज दौड़ता है कि वह हम सभी को हरा सकता है। सेंटेंस होगा Rahul runs so fast that he can defeat all of us. इसे बाहर से वो इतना ईमानदार है कि सभी लोग उसको चाहते हैं। सेंटेंस होगा he is so honest that all people like him. Sentence आपके किस प्रकार से कंप्लीट हो रहे हैं, you can understand this. Priya इतना तेज काम करती है कि मैं नहीं कर सकता। सेंटेंस होगा Priya works so fast that I can not do. इस पर आप सेंटेंस को बना सकते हैं। So that means इतना कि, इस सेंस में। So such dot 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 that इस सेंस में आप यूज करते हैं। इसका मतलब आपका हो जाएगा इतना कि। अब इसका देखिए क्या फॉर्मूला आपके होंगे, subject verb such noun that sentence हो जाएगा। राहुल इतना ईमानदार लड़का है कि तुम भी नहीं हो। सेंटेंस होगा Rahul is such an honest boy that you are not as well. तुम भी नहीं हो, you are not as well. इसे बार से यह इतनी अच्छी किताब है कि सब कोई इसे समझ सकता है। सेंटेंस होगा this is such a good book that everyone can understand it. तुम इतना अच्छे दोस्त हो कि मैं तुम्हें कभी नहीं भूल सकता। सेंटेंस होगा you are such a good friend that I can never forget you. Sentence इस प्रकार से बनाया जाता है बहुत ही इजी वे में। So it's so simple guys, just use it in your daily routine. So that जिसका मतलब आपका होता है ताकि, इसके बीच कोई डॉट नहीं है, ये एक साथ आएँगे। आप समझते हैं कि सेंटेंस होगा So that, फिर आपका सेंटेंस मतलब दो सेंटेंस के बीच में आएगा। एग्जाम्पल, मैं बाजार गया ताकि सब्जी खरीद सकूँ। सेंटेंस होगा I went to market so that I could buy vegetables. तुम अंग्रेजी सीखते हो ताकि एक अच्छा नौकरी ले सको। सेंटेंस होगा you learn English so that you could get a good job. Rahul पैसे कमाता है ताकि वह एक कार खरीद सके। सेंटेंस होगा Rahul earns money so that he could buy a car. Sentence बहुत ही इस वे में बनाया गया है, इसे आप समझ सकते हैं, इससे कई से सेंटेंसेस आप बना सकते हैं।
सो फार, सो फार का मतलब हो जाएगा आपका अब तक। अब तक के लिए आप यूज करते हैं सो फार को। जैसे कि आपको हो जाएगा अब तक राहुल पढ़ रहा है, तो सेंटेंस बनाते हैं सो फार मीन्स अब तक राहुल पढ़ रहा है, राहुल इज स्टडिंग। इसी प्रकार से अब तक राहुल जवान दिखते हैं या फिर अब तक सुमन जवान दिखता है, यहाँ पर आप नाम चेंज कर सकते हैं। जरूरी नहीं कि बार-बार राहुल ही रहे, राहुल के जगह पर आप किसी लड़के का नाम, किसी लड़कियों का नाम आप यहाँ पर लगा सकते हैं। सेंटेंस होगा so far Rahul looks young. इसी प्रकार से अब तक हम लोग परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, सेंटेंस होगा so far we are preparing for the examination. Sentence कितना इजी तरीके से बन गया, अब तक means so far. So guys, thanks for watching, that's all for today.